इतनी दौलत के मालिक है रॉयल रॉस्टपती डॉनाल्ड ट्रॉम्प डॉनल्ड ट्रॉम्प अरे नहीं नहीं हम डॉनल्ड ट्रॉम्प के आकरमक अंदास की बाद नहीं करने जा रहें आप तो इनका नाम सुनकर नचाने क्या क्या सोचने लगे हम तो उनकी रईसी, उनकी दौलत मंदी, उनकी अमीरी पर बात करने जा रहे है दोस्तों दुनिया में जब भी अमीर लोगों की लिस्ट बनाई जाती है तो उसमें उन्हें डोनाल्ड ट्रम्प का नाम दर्ज करना ही होता है और अब तो ट्रम्प अमेरिका जैसे शक्तिशाली देश के राष्टपती भी हैं दूस्तों आपको बता दे ट्रम्प महंगी चीज़ों के बड़े शौकीन है उन्हें जो चाहिए होता है उसे भी लेकर ही छोड़ते हैं चाहे वो राजनीती का आंगन हुई या महंगी चीज़ें ये कार डॉनल्ड ट्रम्प के कार कलेक्शन में 1956 की सिल्वर क्लाउड थी ये उनकी सबसे पुरानी कार भी है और डॉनल्ड ट्रम्प के पास 3.36.000.000 की एक डॉनल्स रॉस पैंथम भी रही जिसे दुनिया की सबसे महंगी और अच्छी कार भी करार दिया गया इसका इंटीरियर गर्जब का है जो की गोल्ड प्लेटीनियम से सजाय गया है मगर अपनी सुरक्षा के चलते ट्रम्प को इस गाड़ी का मोह त्याग ना पड़ा अब वो एक अती सुरक्षेत कार कैडलिक में सफर करते है गोल्फ कोर्सिस डोनाल्ड ट्रम्प के गोल्फ प्रीम से तो दुनिया वाकिफ है लेकिन क्या आपको पता है उनके पास गोल्फ खेलने के लिए 17 गोल्फ ग्राउंड है और इन 17 गोल्फ ग्राउंड की कीमत लगभग 17 अरब है अभी उनके 3 गोल्फ ग्राउंड चर्चा में है जो न्यूव यॉर्क में है तीन ग्राउंड फलोरिडा में, दो ग्राउंड न्यू जर्सी में है एक कैलिफोर्निया में इसी तरहें दुनिया की खासका जगाओं में उनके खरीदे गोल्फ ग्राउंड है यू तो जहाज एक यात्रे विमान था मगर डोनाल्ड ट्रम्प ने इसे खरीद कर अपना निजी विमान बना दिया इस जहाज को उन्होंने बड़े नायाब ढंक से डिजाइन भी करवाया जहाज के अंदर का फर्मीचर लेविस सिटिंग से सजा हुआ है इसके लावा इस जहाज में कई बेडरूमार एक आफिस भी है इसे और बड़िया बनाने के लिए डोनाल ट्रम्प ने इसके असली इंजिन को हटवा कर इसमें दो रोल्स रोयस कारों की इंजिन लगवा दिये इसकी कीमत पूछ रहो तो बताए देते हैं इस शांदर जहाज की कीमत है दो अरब रुपए इस असाधारन हेलिकॉपटर को ट्रम्प ने 40 करोड रुपए देगर खरीदा था 40 करोड देने के बाद भी इन्होंने हेलिकॉपटर को और चमकाने के लिए इसमें 5 करोड रुपए और फूप दिये 24 करेट गोल्ड से इस हेलिकॉपटर की साज सज्जा की गई इसका फनीचर लेदर के आवरन से ढखा हुआ है रईसी की फिलिंग के साथ ये एक आराम दायक हेलिकॉपटर है दोस्तों ये और्गनाइजेशन एक रियल स्टेट कमपनी है ये और्गनाइजेशन गोल्फ कोर्स, कसीनो, होटेल्स को संभालती है आपको बता दे कि डोनाइज ट्रम्प एप्रेंटाइस नाम की कमपनी के मालिक भी है खास बात ये है कि वो एक मॉडलिंग एजनसी के सर्वेस अरवाबी है इसके अलावा डोनाइज ट्रम्प का अर्निंग आफ सोर्स, रिटेल और बिजनस भी है अपनी तेज तरार्ती के भाशनों और आकर्मक रवाइये के लिए मशूर डोनाइज ट्रम्प के वेक्तितु पे गौर किया जाए तो वो आपको सब राजनेताओं से अलहदा दिखाए देंगे राष्टपती पद पे आने से पहले और राष्टपती पद पे रहते हुए भी डोनाइज ट्रम्प की रईसी पे जरा भी फर्क नहीं बढ़ा है और ये रईसी इनके मिजाज से जलकती है अगर आप डोनाइज ट्रम्प के बारे में कुछ कहना चाहते हैं तो बिंदास के डालिए कॉमेंट में आपको डोनाइज ट्रम्प की किस बात ने सबसे ज़्यादा प्रभावित किया या भारत के प्रतियम का रवईया आपकी नेजर में कैसा है आपके कॉमेंट भी डोनाल्ड ट्रम की रही सी कितरा लाल जवाब हो सकता है जैहिंद वन्ने मातरम